एक्ट्रेस कंगना रनौत ने शिवसेना सांसद संजय राउत पर मुंबई लौटकर नहीं आने की धमकी देने का आरोप लगाया है। एक्ट्रेस ने ये बात आज ट्वीट करते हुए कही, जिसमें उन्होंने लिखा, शिवसेना नेता संजय राउत ने मुझे खुली धमकी दी है और कहा है कि मुंबई लौटकर मत आना। मुंबई की गलियों में आज़ादी के नारे लगने के बाद अब मुंबई खुली धमकियां, मुंबई क्यों पाकिस्तान के कब्जे वाले कश्मीर की तरह लग रही है। अपने ट्वीट के साथ कंगना ने उस खबर की लिंक को भी शेयर किया जिसमें संजय राउत के उस बयान को बताया गया है, जिसमें उन्होंने कंगना से कहा था कि अगर आप मुंबई पुलिस से डरती हैं तो हम आपसे मुंबई लौटकर नहीं आने का अनुरोध करते हैं। शिवसेना नेता संजय राउत ने हाल ही में पार्टी के मुखपत्र सामना में कंगना पर निशाना साधते हुए उनसे वापस नहीं आने के लिए कहा था। उन्होंने ये बात कंगना के उस बयान को लेकर लिखी थी जिसमें एक्ट्रेस ने मुंबई पुलिस पर अविश्वास जताते हुए हिमाचल प्रदेश पुलिस या केंद्र सरकार से सुरक्षा लेने की बात कही थी। बॉलीवुड में ड्रग्स कनेक्शन का खुलासा करने की वजह से महाराष्ट्र भाजपा के नेता राम कदम ने कंगना को सुरक्षा देने की मांग की थी, लेकिन एक्ट्रेस ने मुंबई पुलिस की सुरक्षा लेने से इनकार कर दिया था। 30 अगस्त को किए अपने ट्वीट में उन्होंने लिखा था, आपकी चिंता के लिए धन्यवाद सर। वास्तव में अब मुझे मूवी माफिया के गुंडों से ज़्यादा मुंबई पुलिस से डर लगता है। साथ ही मुंबई में अब मुझे हिमाचल प्रदेश सरकार या फिर सीधे केंद्र सरकार से सुरक्षा मांगनी पड़ेगी, मुंबई पुलिस से बिल्कुल नहीं। कंगना के इसी बयान पर प्रतिक्रिया देते हुए राउत ने सामना में लिखा था कि अभिनेत्री का विश्वासघात शर्मनाक है। इस बात को ध्यान में रखते हुए कि मुंबई में रहने के बावजूद वो शहर की पुलिस की आलोचना करती हैं, हम उनसे अनुरोध करते हैं कि वे मुंबई वापस न लौटें। ये कुछ और नहीं बल्कि सिर्फ मुंबई पुलिस का अपमान है। गृह मंत्रालय को इस बारे में जरूर कार्रवाई करना चाहिए। उधर कंगना मामले में महाराष्ट्र भाजपा के नेता नीलेश राणे ने ट्वीट करते हुए लिखा, दो या तीन अधिकारी दबाव में आ गए, जिसका मतलब ये नहीं है कि पूरा पुलिस विभाग दोषी है। हमें महाराष्ट्र पुलिस पर गर्व है। मुंबई पुलिस की बात करने वाली रनौत कौन है? हम अभिनेता सुशांत सिंह राजपूत और दिशा सालियन के मामले में असली अपराधियों को पकड़ने के पक्ष में हैं, लेकिन हम अपनी पुलिस के लिए किसी भी अपमान को बर्दाश्त नहीं करेंगे। इसी प्रकार की बड़ी खबरों में बने रहने के लिए हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें।